Hello everyone, welcome to new video. Friends, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का वीडियो फिर से ओपन पोर्स के लिए ले ऊपर है। आप लोगों को इतने सारे कमेंट आ रहे हैं, इतने सारे कमेंट आते हैं ओपन पोर्स के लेके लेके ना मैं जितना भी वीडियो बनाऊँ वो कम ही पड़ता है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों के मन में होते हैं कि जैसे कि आप लोग का यही मानना है कि जैसे आपका अगर पोल्स हो गए हैं तो आपकी ब्यूटी बिल्कुल ख़त्म हो गई, बिल्कुल वो ठीक ही नहीं हो सकता। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। आपको मैं अपने वीडियो में, फ़ोटो में मैं आप लोगों को यहाँ पे मैं पिक लगा दूँगी, आप देख लेना कि मुझे भी ओपन पोर्स की प्रॉब्लम हुई थी, लेकिन उसको मैंने कैसे धीरे धीरे करके ठीक किया है। बिल्कुल वो फ़ोटो को मैंने क्लोज से लिया है, आप उसमें देख सकते हैं और कैसे उसको मैंने ठीक किया। और आप यकीन मानिए, आप मेरी रेमेडी को मेरे तरीके से यूज करके देखिए, जिस तरीके से मैं कहती हूँ आप उसको यूज करके देखिए, आपका हंड्रेड टू मतलब बिल्कुल आपका ठीक होना ही होना है। बस आपको मैं जिस तरीके से बोलती हूँ बस आप वैसे करते जाओ। बाकी आप लोग कभी कभी वो मतलब इतने सारे कमेंट आते हैं ना कि हर कमेंट पे मैं एक एक वीडियो बनाना तो बहुत मुश्किल हो जाता है ना, आप लोग समझ सकते हो। लेकिन मैं सारे, मैं जिस जो ज़्यादा टाइप का क्वेश्चन होता है कि दी इस पे मतलब वीडियो बनाओ, तो मैं उस टाइप से कोशिश करती हूँ कि मैं तीन चार या दस कमेंट को एक साथ लेके उसके बाद मैं आप लोगों को एक वीडियो देती हूँ। तो आज का वीडियो फिर से ओपन पोर्स के लिए लेके है कि दी कोई ऐसा फेस फेस पैक बताइए जिसे कि मतलब ओपन पोर्स वाले में लगा सके। और मतलब ओपन पोर्स में होता है ना कि आप हर चीज़ नहीं लगा सकते हो, हर फेस पैक आप लगा ही नहीं सकते ओपन पोर्स वालों को इतनी सारी प्रॉब्लम होती है। आपको लगाने से पहले, कोई भी फेस पैक लगाने से पहले हज़ार बार सोचना चाहिए क्योंकि ये आपके लिए बना है कि नहीं। क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है ना कि वो आपके पोल्स में चले जाते हैं और वो बहुत ज़्यादा धीरे धीरे लार्ज होते चले जाते हैं। इसलिए ऐसी कोई भी रेमेडी चूज करने से पहले, कोई भी फेस पैक यूज करने से पहले आप इसको कंफर्म कर लो कि ये आपके लिए बनी है। तो आ, मैं जो यहाँ पे लगाती हूँ, यूज करके दिखाती हूँ, तो मैं अपने इस मतलब पोल्स के हिसाब से चुन के बताती हूँ और उस हिसाब से मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। इसलिए आप बेफिक्र होके उस रेमेडी को जो मैं आपको बताती हूँ आप आराम से यूज कर सकते हैं। तो आज का क्या रेमेडी है चलिए देखते हैं। बहुत बातें हो गई, लेकिन देखिए आप लोग बोलते हैं ना कि दी वीडियो वीडियो लंबा मैं बनाना नहीं चाहती हूँ, लेकिन अगर मैं आपको क्लियर नहीं करूँगी बातें तो फिर वो बातें आधी अधूरी रह जाती रह जाती हैं और वही बातें आपका जो है ना सवाल बन जाता है दी ये कैसे करे, दी वो कैसे करे, दी ऐसे कैसे करे, वो कैसे करे। इसलिए मैं थोड़ा बहुत तो बताना पड़ता ही है कि ये चीज़ें ऐसे करें, ये चीज़ें ऐसे करें। तो चलिए बहुत बातें करें, देखिए कि रेमेडी क्या है, उसको लगाना कैसे, मैं आपको यूज करके भी मैंने इसको दिखाया है। तो आई होप कि ये आपको, और ये जो मैं चीज़ें आपको बता रही हूँ ये जो रेमेडी है ये हर टाइप स्किन वाले के लिए मैं पहले बता देती हूँ। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। अगर न्यू आ रहे चैनल पे तो सब्सक्राइब करें और सबके साथ शेयर करें।
इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें इन तीन चीज़ों की ज़रूरत है। ये बेसन है, ये कच्चा दूध है और हनी। बस तीन चीज़ आपको चाहिए बनाने के लिए। और हनी अगर आपको सूट नहीं करता तो आप हनी के जगह टमाटो भी डाल सकते हैं, लेकिन हनी ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर आपको सूट करता है तो आप हनी ही यूज करें। बस इस तीनों को बिल्कुल जिस तरह से आप देख रहे हैं इस तरह से एक पेस्ट के जैसा बना लेना है आपको, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर। चलिए अब देखते हैं कि इसे यूज कैसे करना है। आपको अपने फेस को बिल्कुल क्लीन कर लेना है, बिल्कुल भी मेकअप नहीं होना चाहिए आपके फेस पे, तभी ये रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा असरदार होगी आपके लिए। क्योंकि अगर आपके फेस में किसी तरह का मेकअप रहेगा ना तो वो आपके पोल्स को श्रिंक नहीं होने देगा। और ये रेमेडी यूज करने से पहले अगर आप चाहें तो इस पैक को थोड़ी देर फ्रिज में भी रख सकते हैं, लेकिन अभी सर्दियाँ बहुत ज़्यादा है तो आप बिना फ्रिज में रखे मैं यूज कर रही हूँ जैसे, ऐसे भी आप कर सकते हैं। और इसको लगाने का एक तरीका है जो मैं आपको यहाँ पर दिखा रही दिखा रही हूँ, आप देखना। आ, सो इसको ना ऊपर की तरफ लगाएं, जैसे मैं आपको दिखाऊंगी अभी आपको। उससे क्या होता है, आपको आपके जो पोल्स हैं वो श्रिंक होते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। मैं आँखों पर भी हमेशा लगाती हूँ, क्योंकि अगर आप कोई भी रेमेडी सिर्फ फेस पे लगाएंगे, आँखें छोड़ देंगे तो वो डार्क सर्कल बनने लगती है, क्योंकि वो रेमेडी, इसीलिए अब आप पूरे फेस पे आप ज़रूर लगाया करें। देखिए इस तरह से लगा के ज़रूर हल्का मसाज करें अपने चेहरे को। इससे एक तो क्या होता है, आपकी स्किन भी टाइट होती है और पोल्स जो आपके लार्ज जो नीचे की तरफ लटक जाते हैं ना, उसको ऊपर की तरफ जाने में, उसको श्रिंक होने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। इसलिए ये कोई भी रेमेडी आप यूज करें, खासकर पोल्स वाले, तो ये काम ज़रूर करें। लगा के ये मैंने दूसरा लेयर सिर्फ गालों पे लगाया है, क्योंकि गालों पे ही पोल्स ज़्यादा होते हैं। तो चलिए अब इसको मात्र मैं दस मिनट रखूँगी, उसके बाद इसको धो के आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने इसको धो लिया है, बिल्कुल स्किन शाइनिंग ग्लोइंग हो जाती है।